फ्रेंड्स, अभी एक नई फिल्म आई है Laal Singh Chaddha. ये AamirKhan और KareenaKapoor इसमें, इस फिल्म में मुख्य रोल में हैं और ये रक्षाबंधन के दिन 11 अगस्त, अगस्त को रिलीज हुई। उसी दिन अक्षय कुमार की भी फिल्म रक्षाबंधन रिलीज हुई। दोनों फिल्में दोनों अलग ही तरह के उस पर टॉपिक पे हैं। Laal Singh Chaddha जो कि पिछले ढाई साल से AamirKhan की एक बहुत ही मच अवेटेड फिल्म थी, जिसको जो कि एक 94 में बनी हॉलीवुड फिल्म ForrestGump का री-, रीमेक है, जिसमें कि जो ForrestGump में, में जो हीरो टॉम हैंक्स थे उन्होंने इसकी मेन लीड रोल किया था। ForrestGump ना, नाम से जो फिल्म थी उसमें ए, ए, टॉम हैंक्स थे जो कि एक लो आईक्यू के आदमी होते हैं, ज़्यादा मतलब आम भाषा में जिसको थोड़ा सा पागल कह देते हैं इस टाइप में। तो उस फिल्म थी, उस फिल्म को त-, 6 ऑस्कर अवार्ड मिले थे और फिल्म बहुत ही सुपरहिट साबित हुई थी उसमें हॉलीवुड में। फिल्म ने तकरीबन 600 मिलियन डॉलर का बिजनेस किया था, तब कि उसका जो, अ, जो फिल्म मेकिंग कॉस्ट थी वो ज़्यादा नहीं थी। तो उसी का एक रीमेक AamirKhan ने Laal Singh Chaddha बनाया, जिसमें Laal Singh Chaddha को एक सरदार के रूप में दिखाया गया। एक सरदार जो कि लो आईक्यू का आदमी होता है, जिसे देसी भाषा में थोड़ा सा पागल सा कह देते हैं इस टाइप में। तो ये फिल्म एक उस तरह से बनाई है। इसमें उसकी जो अल-, अलग-अलग तरह की एक्टिविटीज हैं, कई बार वो आर्मी ज्वाइन कर लेता है और इस तरह से, तो एक अद-, अलग ही तरह का उसको दिखाया गया कैरेक्टर। फिल्म को देखने के बाद ऐसा लगता है जैसे कि ये फिल्म क्या है, या आगे AamirKhan के भी लोग देखना छोड़ देंगे। AamirKhan को जबकि वर्सेटाइल एक्टर कहा जाता है। फिल्म का बजट तकरीबन 180 करोड़ है, लेकिन पिछले 4 दिन के Collection को देखा जाए तो ये फिल्म बहुत ही घाटे का सौदा एक तरह से साबित होगी और एक बड़ी तरह से लॉस में जाएगी। पहले दिन तकरीबन इसने ग्या-, बा-, 12 करोड़ के करीब बिजनेस किया, दूसरे दिन तकरीबन इसने, अ, सा-, अ, 7 से 8 करोड़ के बीच में बिजनेस किया, तीसरे दिन तक, तीसरे दिन थोड़ा सा Collection बढ़ा तो जब 9 करोड़ के करीब Collection किया, और चौथा दिन जो संडे था उसमें तकरीबन 10 करोड़ के करीब Collection किया। फिल्म ने तकरीबन 4 दिन में 37 करोड़ का बिजनेस किया।
तो फिल्म एक, एक जिसे कहते हैं उतना Collection नहीं कर पा रही जो कि इससे एक्सपेक्ट किया जाता था। और ये भी डाउट है कि ये शायद एक सौ अस्सी करोड़ में बनी है तो अस्सी करोड़ तक भी पहुंच पाए। सबसे पहले तो इसका सबसे बड़ा कारण एक ये था कि इसके पीछे एक, एक वो बायकॉट Laal Singh Chaddha ट्रेंड चलाया गया सोशल मीडिया पे, जिसका बहुत ज़्यादा असर देखने को मिला। इस वजह से, जिसकी वजह से पहले दिन, पहले दिन के, पहले दिन के शो के बाद अगले दिन ही KareenaKapoor ने इसको सबसे रिक्वेस्ट की कि इसको अपना फिल्म, मेरी फिल्म को देखें। इसमें हमारे ढाई सौ लोगों ने काम किया है और ये ढाई साल में जब बन के तैयार हुई है। इस ट्रेंड को इन एक्टर्स ने कोई ज़्यादा सीरियस नहीं लिया, लेकिन आगे आगे इस तरह का अगर किसी फिल्म के, के खिलाफ चलेगा ट्रेंड तो फिल्म की हालत बहुत ज़्यादा ही ख़राब होनी है, जैसे Laal Singh Chaddha की हो रही है। और आगे भी एक ट्रेंड शाहरुख खान की फिल्म आने वाली है अगले कुछ महीनों में, पठान, जो जिस, जिस पर भी अपना लोग थोड़ा इसका ट्रेंड शायद चलाएं। असल में क्या है, Laal Singh Chaddha में एक तो इसमें जो दिखाया गया है जिसमें कि इसने जो हिंदू धर्म पे जो कमेंट्स किया, और दूसरा एक वो जो आर्मी ज्वाइन कर लेता है ये, उसको भी एक दिखाया गया, क्या इंडियन आर्मी में कोई इस तरह का लो आईक्यू आदमी को ज्वाइन कर सकता है। तो फिल्म एक जिसे कहते हैं, ये फिल्म आग, ये आ, शायद कुछ दिनों में ये फ्लॉप ही साबित हो जाए। हालांकि AamirKhan ने इसको बहुत अच्छे तरीके से ए, सोच कर, सोच विचार करके इसको ग्यारह तारीख को रिलीज किया कि सीधा ही उसको चार दिन का वो मिल जाएगा, पांच दिन का उसको कंटिन्यूअस वीकेंड मिलेगा एक तरह से। लेकिन जैसी हालत इसकी फिल्म की हुई है, ये इस तरह इस हिसाब से तो Collection बहुत जबरदस्त होना चाहिए, लेकिन इसका जो बायकॉट का जो ट्रेंड था उससे और काफी इसकी जो सिचुएशंस थी, इससे ये फिल्म बुरी तरह से अपने फ्लॉप होने के कगार पे बढ़ रही है। उसी तरह से ये रक्षाबंधन का भी वो है, तो उसका तो मैं खैर अगली फिल्म में, अगले उसमें वीडियो में Review करूंगा। लेकिन ओवरऑल ये AamirKhan की जो एक वर्सेटाइल पर्सनैलिटी बना रखी थी, एक उस तरह से बना रखी थी, वो उसको पूरी तरह से डेंट कर रही है इसकी इमेज को।
फिल्म कोई ऐसी इतनी ज़्यादा सीरियस भी नहीं है और फिल्म बहुत ही स्लो टाइप में चलती है, बहुत ही बोरिंग टाइप में चलती है फिल्म ये। धीरे धीरे आदमी बोरिंग सा होने लगता है। तो इसको भी AamirKhan को देखना चाहिए था इस फिल्म को थोड़ा उसको देखते हुए। ये भी एक इसका बहुत बड़ा कारण बनता जा रहा है। ओवरऑल ये फिल्म का Review बस यही है कि ये अब ये जल्दी ये शायद अब अगले दो चार दिनों में इसको फ्लॉप डिक्लेयर शायद कर दिया जाए। दूसरा एक और चीज़ भी है कि ये बॉलीवुड की फिल्मों का बाहर भी अच्छा Collection कर रही है, लेकिन इसका बाहर भी ओवरसीज से भी कोई ऐसी वो रिपोर्ट नहीं आ रही कि जिससे कि ये एक एक अच्छी रिकवरी वाली शो कर सके। विदेशों से भी इसकी ज़्यादा कोई Collection की वो नहीं आ रही खबरें। तो आने वाले टाइम में इसको फ्लॉप ही डिक्लेयर कर दिया जाए। आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।